इसी बीच प्रशासन स्वास्थ्य सुविधाओं के बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं, लेकिन जिला देवास की बागली तहसील में प्रशासन की लचीली व्यवस्था के चलते कोरोना के कहर के लिए प्रशासन गंभीर नहीं है। इसी लचीली प्रशासनिक व्यवस्था के बाद बागली नगर के दो युवा दिलीप गुर्जर, विपिन शिवहरे अपनी अपनी तरह से समाज सेवा कर रहे हैं। बागली मुख्यालय पर जहाँ दिलीप गुर्जर द्वारा स्वयं के खर्चे से पूरे नगर में सैनिटाइजिंग की गई, दिलीप गुर्जर ने स्वयं के खर्च से अपना दायित्व निभाते हुए देश हित में कार्य करते हुए नगर के समस्त वार्डों में करीब 5000 लीटर सैनिटाइजिंग का मकानों, पेड़ों एवं चौराहों पर छिड़काव किया गया। जो कार्य प्रशासनिक अमले को करना चाहिए वह नगर के समाज सेवी कर रहे हैं। इसी के चलते शासकीय सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बागली की बदहाल स्थिति के चलते युवाओं द्वारा सैनिटाइजिंग का छिड़काव पूरे अस्पताल परिसर में किया गया। साथ ही विपिन शिवहरे भी गरीबों को भोजन खिलाने के साथ उनकी मदद करने को पूरी जी जान से लगे हुए हैं। प्रतिदिन सैकड़ों लोगों को आवश्यक खाद्य सामग्री के साथ भोजन उपलब्ध करा रहे हैं, जबकि प्रशासन द्वारा अभी तक इस ओर ध्यान भी नहीं दिया गया था। बागली मुख्यालय पर बैठे जिम्मेदार अधिकारी भी सिर्फ बंद कमरों में ही बैठकर चर्चा करते हैं, लेकिन जमीनी स्तर पर प्रशासन व्यवस्था लचीली नजर आ रही है। बागली से लोकेश राजपूत की रिपोर्ट।